Radhe Radhe मित्रों, आपका इस चैनल में स्वागत है। मैं आज आपके लिए बहुत ही सुंदर कथा लाया हूँ। संत नामदेव Krishna भक्ति की महिमा, असली पारस धन। संत नामदेव की पत्नी का नाम राजाई था और परीक्षा भागवत की पत्नी का नाम था कमला। कमला और राजाई शादी के पहले सहेलियां थी। दोनों ही शादी हुई तो पड़ोस पड़ोस में ही आ गई। राजाई नामदेव जी जैसे महापुरुष की पत्नी थी और कमला परीसा भागवत जैसे देवी के उपासक की पत्नी थी। कमला के पति ने देवी की उपासना करके देवी से पारस मांग लिया और बड़े धनधान्य से संपन्न होकर रहने लगे। नामदेव जी दर्जी का काम करते थे। वे कीर्तन भजन करने जाते और पांच पंद्रह दिन के बाद लौटते। अपना दर्जी का काम करके आटे दाल के पैसे इकट्ठे करते और फिर वे अत्यंत दरिद्रता में जीते थे, लेकिन अंदर से बड़े संतुष्ट और खुश रहते थे। एक दिन नामदेव जी कहीं कीर्तन भजन के लिए गए तो कमला ने राजाई से कहा कि तुम्हारी गरीबी देखकर मुझे तरस आता है। मेरा पति बाहर गया, तुम ये पारस ले लो, थोड़ा सोना बना लो और अपने घर को धन धान्य से संपन्न कर लो। राजाई ने पारस लिया और थोड़ा सा सोना बना लिया। संतुष्ट व्यक्ति की मांग भी आवश्यकता की पूर्ति भर होती है। ऐसा नहीं कि दस टन सोना बना ले, एक दो पाव बनाया बस। नामदेव जी ने आकर देखा तो घर में बहुत सारा सामान धन धान्य भरा भरा दिखा। शक्कर, गुड़, घी आदि जो भी घर की आवश्यकता थी वह सारा सामान आ गया था। नामदेव जी ने कहा, इतना सारा वैभव कहाँ से आया? राजाई ने सारी बात बता दी कि परीसा भागवत ने देवी की उपासना की और देवी ने पारस दिया। वे लोग खूब सोना बनाते हैं और इसलिए दान भी करते हैं, मजे से रहते हैं। हम दोनों बचपन की सहेलियां हैं। मेरा दुख देखकर उसको दया आ गई। नामदेव जी ने कहा, मुझे तुझ पर दया आती है कि सारे पारसों के पारस ईश्वर है, उसको छोड़कर तो एक पत्थर लेकर पगली हो रही है। चल मेरे साथ, उठा यह सामान। नामदेव जी बाहर गरीबों में सब सामान बांटकर आ गए। घर जैसे पहले था ऐसे ही खाली खट कर दिया। नामदेव जी ने पूछा, वो पत्थर कहाँ है, लाओ। राजाई पारस ले आई। नामदेव जी ने उसे ले जाकर नदी में फेंक दिया और कहने लगे, मेरे विट्ठल पांडुरंग, हमें अपनी माया से बचा, इन धन दौलत सुख सुविधा से बचा, नहीं तो हम तेरा अंतरात्मा का सुख भूल जाएंगे।
ऐसा कहते कहते वे ध्यान मग्न हो गए। स्त्रियों के पेट में ऐसी बड़ी बात ज़्यादा देर नहीं ठहरती। राजा ने अपने सहेली से कहा कि ऐसा ऐसा हो गया। अब सहेली कमला तो रोने लगी। इतने में परिसा भाग भागवत आया, पूछा, कमला, क्या हुआ, क्या हुआ? वो बोली, तुम मुझे मार डालोगे, ऐसी बात है। आखिर परिसा भागवत ने सारा रहस्य समझा तो क्रोध से लाल पीला हो गया। बोला, कहाँ है नामदेव, कहाँ है, कहाँ गया मेरा पारस, कहाँ गया? और इधर नामदेव तो नदी के किनारे ध्यानमग्न थे। परिसा भागवत वहां पहुंचा। ओ ओ भगत जी, मेरा पारस दीजिए। नामदेव, पारस तो मैंने डाल दिया उधर नदी में। परम पारस तो है अपना आत्मा। ये पारस पत्थर क्या करता है? मोह माया भूत पिशाच की योनि में भटकाता है। पारस पारस करते हो भाई, बैठो और पांडुरंग का दर्शन करो। मुझे कोई दर्शन वर्शन नहीं करना। हरि बोलो हरि बोलो और आत्मविश्रांति पाओ। नहीं चाहिए आत्मविश्रांति, आप ही पाओ। मेरे जीवन में दरिद्रता है, ऐसा है वैसा है, मुझे मेरा पारस दीजिए। पारस तो नदी में डाल दिया। नदी में डाल दिया? नहीं, मुझे मेरा वो पारस दीजिए। अब क्या करना है? सच्चा पारस तो तुम्हारी आत्मा ही है। अरे सत्य आत्मा है। मैं आपको हाथ जोड़ता हूँ मेरे बाप, मुझे मेरा पारस दो दो, मुझे पारस दो। पारस मेरे पास नहीं है, वह तो मैं नदी में डाल दिया। कितने वर्ष साधना की, मंत्र अनुष्ठान की, सिद्धि आई। अंत में सिद्ध स्वरूपा देवी ने मुझे वह पारस दिया है। देवी का दिया हुआ वह मेरा पारस। नामदेव जी तो संत थे, उनको तो वो मार नहीं सकता था, अपने आप को ही कूटने लगा। नामदेव जी बोले, अरे क्या पत्थर के टुकड़े के लिए आत्मा का अपमान करता है? जय पांडुरंगा कहकर नामदेव जी ने नदी में डुबकी लगाई और कई पत्थर लाके रख दिए उनके सामने। आपका पारस आप ही देख लो। देखा तो सभी पारस, इतने पारस कैसे? अरे कैसे कैसे क्या करते हो, जैसे भी आए हो आप ले लो अपना पारस। ये कैसे पारस इतने सारे? नामदेव जी बोले, अरे आप अपना पारस पहचान लो। अब सब पारस एक जैसे, जैसे रुपये रुपये के सिक्के सब एक जैसे। आपने मुझे एक सिक्का दिया, मैंने फेंक दिया। मैं वैसे सौ सिक्के ला के रख दूं, बोलो कि आप अपना सिक्का खोज लो, क्या आप खोज पाओगे? उसने एक पारस उठाकर लोहे के छुआ तो वह सोना बन गया। लो, लोहे की जिस वस्तु को लगाए वह सोना। ओ मेरे पांडुरंग माउली माँ, क्या आपकी लीला है। हम समझ रहे थे कि नामदेव दरिद्र है। बाप रे, हम ही दरिद्र है, नामदेव तो कितने वैभवशाली है। नहीं चाहिए पारस, नहीं चाहिए, फेंक दो ओ पांडुरंग।
परिसा भागवत ने सारे के सारे पारस नदी में फेंक दिए और परमात्मा पारस में ध्यान मग्न हो गए। ईश्वर जिस ध्यान में है, ब्रह्मा विष्णु महेश जिस ध्यान में है, तुम वहां पहुंच सकते हो। अपनी महिमा में लग जाओ। आपका समय कितना कीमती है और आप कौन से कूड़ कपट जैसी क्रियाकलाप में उलझ रहे हो। अभी आप बंधन में हो, मौत मौत कभी भी आकर आपको ले जा सकती है और भी किसी घर में ढकेल सकती है। घर न मिले तो नाली में बहने को आप मजबूर होंगे। ना जाने कितनी अनकही बातें साथ ले जाएंगे। लोग झूठ कहते हैं कि खाली हाथ आए थे, खाली हाथ जाएंगे। कर दे शामिल मुझे भी अपने उन बंदों में मेरे कन्हैया, जो सोते हैं तुझे याद करते करते, जो उठते हैं तेरा नाम लेते लेते। जय जय श्री Radhe.